नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और पीछे कुछ पार्ट से, वीडियो से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ कुंडली देखते वक्त क्या क्या चीज देखें, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर उन चीजों को आप ध्यान में रख लेते हैं तो कुंडली देखते समय आपको कोई परेशानी नहीं है। लास्ट वीडियो में जो मैंने आपको पढ़ाया था वो बताया था कि मान लिया किसी ग्रह की दशा चल रही है तो उस ग्रह के लिए हम क्या-क्या चीज देखेंगे और कैसे-कैसे हम देखेंगे, वो मैंने आपको बताया था। शायद आपको ध्यान आ रही हो, ये वाली स्लाइड थी वो वाली, जिस स्लाइड में मैंने आपको बताया था कि ग्रह के बारे में हमको ये देखना है कि वो ग्रह जो है हमारा नैसर्गिक रूप से शुभ है या अशुभ है, मित्र शत्रु कौन-कौन है उसके, उसके स्वतंत्र कारकत्व क्या-क्या हैं, वो कालपुरुष की कुंडली में किन स्थानों का स्वामी है, तत्कालिक रूप से किस स्थान में वो बैठा हुआ है, किस स्थान में वो है, और तात्कालिक रूप से कुंडली जो तात्कालिक कुंडली है उसमें किन स्थानों का वो स्वामी है। तो ये कौन-कौन से ग्रह उसे देख रहे हैं या किन ग्रहों के साथ वो बैठा है, युति क्या है, उसकी दृष्टि क्या है, संबंध क्या है, वो सब चीज भी देखने के बारे में बताया, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था, जिसका प्रेडिक्शन के ऊपर बहुत असर था। आज ये तो मैंने आपको, अब मैं वो बता रहा हूं जो नॉर्मली जातक आपसे आके पूछता है और कहता है साहब मेरी शनि की दशा चल रही है, जरा कुछ बताइए क्या रहे। तो इस तरीके से आपको देख, जो कुंडली मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया। अब उसके अलावा उसका कोई स्पेसिफिक प्रश्न आता है, सपोज करो वो पूछता है कि साहब मैं पैसा लगाना चाहता हूं, मुझे लाभ होगा या नहीं होगा। तो भैया लाभ होने के लिए या ना होने के लिए तो पहले तो कुंडली में लाभ भाव एक्टिव होना चाहिए दशा में, तभी तो कोई रिजल्ट मिलेगा। लेकिन मान लिया कुंडली में जो जिस ग्रह की दशा चल रही है वो आपके लाभ भाव को एक्टिव ही नहीं कर रहा, ना दृष्टि से एक्टिव कर रहा है, ना स्थान से एक्टिव कर रहा है, ना स्वामित्व से एक्टिव कर रहा है, तब तब कैसे हो। तो आपको डी वन कुंडली देख, पहले दो तरह की कुंडली आपको देखनी है। पहले डी वन कुंडली में जाए जो आपका लगन चार्ट, उसमें ये देखिए कि लाभेश जो है आपकी कुंडली का लाभेश कौन, लाभ भाव का स्वामी, क्योंकि आपका प्रश्न ही ये है कि मुझे लाभ होगा या नहीं होगा। तो आप ये चेक कीजिए कि आपकी कुंडली का लाभेश कौन है, उस लाभेश से और अंतर्दशानाथ कौन है आपका। क्योंकि मैं आपको कई बार पहले भी अपनी कुछ वीडियोस में बता चुका हूं कि जो रिजल्ट देने वाली होती है वो अंतर्दशा होती है। महादशा इंसान की प्रकृति को चेंज कर, महादशा से इंसान की प्रकृति चेंज होती है, लेकिन जो फल मिलते हैं वो हमेशा अंतर्दशा और प्रत्यंतर दशा के ही मिलते। तो अंतर और प्रत्यंतर दशा दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है फल के लिए। महादशा तो केवल अच्छी होती है और अच्छी प्रकृति बन जाती है आपकी, तो आप उन फलों को एंजॉय करते हैं। अगर महादशा किसी ऐसे ग्रह की होती है जो अच्छा ना हो तो आपकी प्रकृति भी उस तरह की बन जाती है और आप अच्छे फलों को भी, अच्छी अंतर्दशा के फलों को भी आप पूरी तरीके से एंजॉय नहीं करते। तो महादशा आपके इंसान की प्रकृति को चेंज करती है और फल देती है अंतर्दशा या प्रत्यंतर। तो आपको ये चेक करना है कि आपकी कुंडली में लाभेश कौन और अंतर्दशानाथ कौन है। मान लिया कि लाभेश आपकी कुंडली में मंगल है, लाभ भाव का स्वामी, और अंतर्दशानाथ जिसकी अंतर्दशा चल रही है वो शुक्र है। तो सीधे सीधे मंगल और शुक्र का एक्सिस देखिए कि मंगल से शुक्र कौन से स्थान पर है तथा शुक्र से मंगल कौन से स्थान पर है।
एक्सिस देखना है। अगर मंगल से शुक्र छठे स्थान पे है, शुक्र जिसकी अंतर्दशा है, मंगल जो लाभ भाव का स्वामी है, तो लाभ तो मिलेगा लेकिन संघर्ष से मिलेगा, क्योंकि छठा भाव संघर्ष का भाव, एफर्ट से लाभ भाव। मंगल से शुक्र तीसरे भाव में है तो आपको हार्ड एफर्ट्स करने होंगे तब आपको लाभ मिलेगा। मंगल से शुक्र नवे भाव में है तो आपको भाग्य से लाभ मिलेगा। तो आपको ये ध्यान देना है कि मंगल से यानी लाभेश से आपका जो अंतर्दशानाथ है वो कौन से स्थान पर है, जिस स्थान पर है उसके अनुसार आपको लाभ की प्राप्ति होगी या नुकसान की प्राप्ति, भले ही लाभ भाव एक्टिव हो या ना हो। ये आप हर किसी के लिए देख सकते हैं। आपकी कुंडली है, उसमें दशा चल रही है, दशा जो है वो आपकी एक्टिव कर रही है पांचवें भाव को, तो हम ये तो कहते हैं भाई इस बार संतान होने के चांसेस आपके हैं क्योंकि पांचवा भाव एक्टिव है। लेकिन कोई क्वेश्चन पूछ लेता है कि भाई धन मिलेगा या नहीं, तो हम कहेंगे भाई धन तो जब ही एक्टिव होगा मिलेगा जब तुम्हारा धन भाव एक्टिव होगा दशा में। धन भाव तो एक्टिव है नहीं, तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि जो भाव एक्टिव नहीं है उसके रिजल्ट ही नहीं मिलेंगे, उसके रिजल्ट तो मिलेंगे। तो आपको देखना पड़ेगा कि धन भाव का स्वामी धनेश कौन है और अंतर्दशानाथ कौन है, उनके दोनों के बीच का एक्सिस देखना पड़ेगा। अगर धनेश से अंतर्दशा छठे स्थान पर है तो हम कहेंगे धन तो मिलेगा लेकिन आपको संघर्ष करना पड़ेगा। धन से अंतर्दशानाथ तीसरे स्थान पे है तो हम कहेंगे धन तो मिलेगा लेकिन आपको बहुत पराक्रम करना। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ये भी आपको कुंडली में ध्यान दें। अब यही चीज आपको गोचर में भी चेक कर, आपने ये तो देख लिया कि लाभेश का और अंतर्दशानाथ का एक्सिस आपका छठा है, मान छह आठ का एक्सिस, तो आप कह रहे हैं कि धन तो आपको मिलेगा लेकिन संघर्ष से मिलेगा। लेकिन गोचर में भी आप ये चेक करें कि आपका लाभेश और अंतर्दशानाथ का एक्सिस क्या है, गोचर कुंडली में भी फर्क पड़ता है। सपोज कीजिए कि आपका डी वन चार्ट में जो आपका लगन चार्ट है मेन, उसमें गोच एक्सिस आपका बहुत अच्छा है, लाभेश का और अंतर्दशानाथ का एक्सिस बहुत अच्छा है, पांच नौ का एक्सिस है, तो हम कह रहे हैं भी आपको भाग्य से धन मिलेगा, लेकिन उसके बावजूद भी धन बहुत सहजता से मिलेगा, लेकिन उसके बावजूद भी धन सहजता से नहीं मिल पा रहा है। क्यों? वो इसलिए क्योंकि गोचर में धनेश, वो सॉरी लाभेश और अंतर्दशानाथ का जो एक्सिस है वो छह आठ का, वो दिखा रहा है संघर्ष से मिलेगा। जन्म कुंडली में दिखा रहा है कि बहुत सहज रूप से मिलेगा, गोचर में दिखा रहा है संघर्ष से मिलेगा, तो थोड़ी कमी आई सहज रूप से। तो गोचर का भी एक छोटा मोटा इंपॉर्टेंट स्थान होता है। बीस पच्चीस परसेंट वेटेज गोचर की होती है, सेवेंटी फाइव परसेंट वेटेज जो होती है वो दशा की होती है। ये आप ध्यान, गोचर को सिर्फ आपको महसूस करना है, एक बार देख लेना है, लेकिन गोचर से ही आपको रिजल्ट नहीं बोलते। अगर दशा आपको कहती है कि रिजल्ट मिलेगा तो मिलेगा। गोचर केवल इतना कर सकता है कि उस रिजल्ट को जो आपके पास पहुंचाएगा वो तोड़ मरोड़ के पहुंचाए या आपको बहुत सुंदर तरीके से पहुंचाए, बस इतना वो रिजल्ट पैदा कर सकता। तो ये था इस प्रश्न का जवाब। अगर वो पूछता है कि मैं लाभ, लाभेश, मैं लाभ पैसा लगाना चाहता हूं, मुझे लाभ होगा या नहीं होगा, मैं धन कमाना चाहता हूं, मैं धन मिल पाएगा नहीं मिल पाएगा, तो इस तरह के क्वेश्चंस का जवाब दें तो कैसे दें, तो कैसे डी वन चार्ट में देखें और कैसे उसे गोचर कुंडली में देखें, ये इसके लिए था। सपोज कीजिए कि लगन कुंडली के अंदर भी छह आठ का एक्सिस आता है, यानी लगन कुंडली में भी लाभेश का और अंतर्दशनाथ, लाभेश से अंतर्दशनाथ छठे घर, छठे घर पे है और अंतर्दशनाथ से लाभेश आठवें घर पे है, वो तो ऑटोमेटिक ऐसा हो जाएगा। तो छह आठ का एक्सेस हुआ और गोचर में भी यही छह आठ का एक्सेस आता है, फिर तो आप कह सकते हो भैया आपको पैसा लगाने का फायदा नहीं है, पैसा आपको नहीं मिलेगा, संघर्ष से पैसा भी नहीं मिलने वाला, क्योंकि गोचर में भी आपका गड़बड़ है और आपका जन्मकालीन कुंडली में भी गड़बड़। तो यह भी आपको ध्यान देना बहुत आवश्यक। आप दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। सपोज कीजिए कोई आपसे पूछता है कि मुझे गवर्नमेंट ऑफिस में काम है, मेरा काम पूरा होगा या नहीं होगा। अब देखिए गवर्नमेंट ऑफिस से काम है, किससे काम है? गवर्नमेंट ऑफिस से। गवर्नमेंट को कौन रिप्रेजेंट करता है? ग्रह सूर्य। तो आपका काम सूर्य से है, सिंपल सी बात है। जब आपका काम गवर्नमेंट से है, आपने गवर्नमेंट में पेमेंट लेने जाना है, आपने गवर्नमेंट में कोई अपना आपका टेंडर रुका हुआ है उसके लिए बात करने जाना है, मतलब गवर्नमेंट पे आपने पीडब्ल्यूडी हो या कोई भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हो उसमें जाना है अपने किसी काम के लिए, कोई काम रुका हुआ है आपका, आपकी पेंशन रुकी हुई है, आपका पीएफ का काम रुका हुआ है, आपकी ग्रेचुइटी रुकी हुई है, आपका मतलब किसी भी चीज के बारे में उनसे बात करने जा रहे हैं और आप ये जानना चाहते हैं कि भाई मैं आज वहां बात करने चाह रहा हूं गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अंदर, तो मेरे काम में कुछ सफलता मुझे मिलेगी या नहीं मिलेगी, तो उसके लिए जरूरी है इस तरीके से देखना जैसा मैं आपको अब बताऊं। गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करता है सूर्य, तो सबसे पहले ये देखना है कि जन्मकालीन चंद्रमा से जिस राशि में आपका चंद्रमा है, जन्मकालीन चंद्रमा से सूर्य आज कहाँ गोचर कर, और हम ये जानते हैं कि जन्मकालीन चंद्रमा से सूर्य का गोचर तीसरे, छठे, दसवें और ग्यारहवें भाव में अच्छा होता है। ये तो हमने गोचर वाले सिस्टम में पढ़ा हुआ है, जब नहीं पढ़ा हो तो मेरी कुछ वीडियोस हैं चंद्रमा से गोचर के ऊपर, गोचर के ऊपर देख लीजिए, उनको आपको आइडिया हो जाएगा। नहीं तो मैं आगे भी रिफ्रेश तरीके से आपको एक बताऊंगा इस तरीके से। ये ध्यान रखिए कि सूर्य का गोचर जन्मकालीन चंद्रमा से, यानी आपका चंद्रमा जिस स्थान में है उस स्थान को फिक्स करके, और सूर्य का गोचर अगर हम देखें कि सूर्य किस स्थान में गोचर कर रहा है आज की डेट, तो सूर्य अगर तीसरे जन्मकालीन चंद्रमा से तीसरे, छठे, दसवें या ग्यारहवें भाव में हो तो हम कहते हैं कि सूर्य अच्छे रिजल्ट देगा। तो हम चेक करेंगे कि भाई हमारा गवर्नमेंट से काम है, तो हम चेक कर लेते हैं कि चंद्रमा से गोचर कैसा है सूर्य का, क्योंकि सूर्य गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करता है। अब हमने देखा कि सूर्य का गोचर जन्मकालीन चंद्रमा से चौथे भाव में, अब चौथा भाव तो अच्छा नहीं है, तीसरा, छठा, दसवां, ग्यारहवां भाव अच्छा है, तो क्या भैया हम लोग, सूर्य तो एक राशि में एक महीने रहता है, तो क्या एक महीने इंतजार करें? एक महीने क्या दो महीने इंतजार करना पड़ेगा चार नंबर से छह नंबर में आने के लिए, उसको छठे भाव में आने के लिए, तो क्या दो महीने इंतजार करें हम? नहीं, उसका भी तरीका, उसका तरीका ये है कि आपको ये देखना है कि सूर्य किस राशि में गोचर कर, सूर्य वो किस राशि में गोचर कर रहा है, मेष में है, धनु में है, मकर में है, कुंभ में है, किस राशि में गोचर कर रहा है, यानी आज की डेट में वो किस राशि में है। तो मान लिया वो आज की डेट के धनु राशि में, और धनु राशि में कितने डिग्री का है उसको चेक करना है आपने, और किस ग्रह की कक्षा में है। ये ग्रह कक्षा और डिग्री का आ, मैं सोच रहा हूं कि आपको नेक्स्ट क्लास में पढ़ा दूं तो उससे आपको आइडिया हो जाएगा। वैसे मेरी इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियोज हैं। अब दरअसल ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ कुंडली कैसे देखे, तो मैं इसमें मान के चल रहा हूँ, एज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपको कुछ चीजें मालूम। तो आपको ये देखना है कि धनु राशि में जो वो गोचर कर रहा है सूर्य, वो किस ग्रह की कक्षा में गोचर कर रहा है। मान लिया बृहस्पति ग्रह की कक्षा में गोचर कर रहा है। अब आपको चंद्रमा का अष्टक वर्ग देखना और चेक करना है चंद्रमा के अष्टक वर्ग में क्या बृहस्पति ने धनु राशि में पॉइंट दिया है या नहीं दिया। अगर बृहस्पति ने धनु राशि में पॉइंट दिया है तो हंड्रेड परसेंट आपका काम है। और तो ये था उसको सूक्ष्म रूप से लेके जाना। मोटा मोटा तो बताएगा चंद्र जन्मकालीन चंद्रमा से गोचर के, जन्मकालीन चंद्रमा से गोचर अगर अच्छे स्थान में है तो आप कह सकते हैं भी यहाँ पर काम बनने के चांसेस। लेकिन जन्मकालीन चंद्रमा से गोचर अच्छे स्थान में नहीं है तो फिर आपको देखना पड़ेगा कि वो सूर्य जिससे आपको काम है गवर्नमेंट से, वो गोचर में किस राशि में है, कितने डिग्री का है और किस ग्रह की कक्षा में। जिस ग्रह की कक्षा में है, मान लिया बृहस्पति कक्षा में है, तो आपको चंद्र के अष्टक वर्ग में ये चेक करना पड़ेगा कि बृहस्पति ने धनु राशि में पॉइंट दिया है या नहीं। अगर दिया है तो आपका काम 110% पर। तो ये था देखने का तरीका जो मैंने आपको दो तीन क्वेश्चंस बताए कि कैसे हम लोगों को देख। इसके और तरीके भी मैं आपको बताऊंगा कि इसके अलावा और क्या तरीका हो सकता है अपने क्वेश्चंस का आंसर। लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूं कि आप लोग एक बार कक्षा कौन-कौन सी होती है और उनकी किस किस डिग्री में कौन सी कक्षा किस ग्रह की होती है वो जरा आप देख लें। जैसे पहली कक्षा शनि की जीरो से तीन डिग्री पता की पहली कक्षा होती है शनि, तो ऐसे ही आपकी आगे कक्षा बढ़ती जाती, तो उस तरीके से आपको चेक करना है, वो आप पढ़कर आइए तो नेक्स्ट क्लास में आपको बहुत फायदा। ये था आज तक का वीडियो कुंडली कैसे देखे में या कैसे देखते हैं मैं कुछ पार्ट। इसके अलावा मैं एक सूचना देना चाहूंगा कि हम लोग नवंबर के महीने में एडवांस astrology का बैच स्टार्ट कर रहे हैं। आप लोगों में से जो भी इंटरेस्टेड हो आप दिए गए नंबर पर संपर्क करें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।